असलाम लेक्व मैं यूट्यूब फैमिली आज मैं किसा शेर करने चाहरी हूं आरी मोटिव बिकोज आजकल मोटिव्स जो हैं वह बहुत ज़्यादा ट्रेंड में हैं वाइस आजकल मोटिव्स याज पॉकिट क्यों पर डिजाइनिंग करवाना ज़्यादा पसंद करते हैं ब हैंडमेंड इंप्रोइडरी भी कर सकते हैं और तारकेशी मिक्स करके भी यह मोटिव्स बनवा सकते हैं मैं यह मोटिव तक्रीब 10 साल के बच्चे की शर्ट के बिना रही हूँ जिसके लिए मैंने ट्रेस मार्किट से लिया था क्योंकि इस तरह के मोटिव के ट्रेस जो हैं वो इसली मार्किट में अवेलेबल हैं आप ऐसा ट्रेस यूज करें जिसने आपको नौट बार बार ना लगानी पड़े और कंटिन्यूसली आपका थ्रेड जो है वो आगे चलता चला जाए एंकर का थ्रेड मैंने यूज किया है बिलकुल लाइट ब्लू शेड है यानि स्काइबलू नीचे जो बेस कॉटन कपड़ा है उसके उपर मैंने ट्रेस लिया और उससे थोड़ा डार्क शेड में थ्रेड लिया है ताकि उपर बहुत अच्छे से प्रमिनन्ट हो जाए मोस्टली हम लोग सेम धागा यूज करते हैं लेकिन यहां पर मैंने उसका थोड़ा डार्क यूज किया है इंशालल जल्द आपके साथ शेड करूंगी कि तारकिशी और हैंड इंब्रोइडरी वाले मोटिव्स भी इकर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे बेसिकली आर तो अड़े बगारा पर यूज होती है लेकित मैं उसको फ्रेम में भी यूज कर लेती हूँ इसलिए उसको रूटेट करना या बाकी चीज़े बैलन्स करना एजी हो जाता है फ्रेम में हैंड इंब्रोइडरी या तारकिशी मिक्स करने के लिए जो मोटिव है वह मैंगो शेप में जो है वह बहुत अच्छे लगते हैं चाहे वह सिंगल हो डबल हो या थोड़ा उससे डिफरेंट अंदर फलार मिक्स कर दिये जाएं लेकिन बॉइस की शर्ट पे थोड़ा उनीक किसम का मोटिव अच्छा लगता है अमीद करती हूं आपको यह पुसंद आएगा अपनी दौाओं में याद रखिए गया इन्शाला जल्द मिलते हैं किसी एक और उबसूरा से टुटोरिल के साथ Hefna hefðu ekki ég því manilega.